तो क्याल चाल से स्रेकाल मैं हूँ नियॉन मैन और आज हम बात करने वाले ट्रिगर्ड इंसान के बारे में तो ये वाला जो टॉपिक है काफी सीरियस है तो ट्रिगर्ड इंसान कल अपने चैनल में दो वीडियो अप्लोड किये थे तो पहले मैं आप लोगो थोड़ा सा बैक स्टोरी देता हूँ शॉट में समझा देता हूँ एक्जाक्ली क्या हुआ था तो दो-तीन दिन पहले ट्रिगर्ड इंसान अपने चैनल में एक वीडियो अप्लोड किये थे वह काफी नॉर्मल वीडियो था है और वो वीडियो कोई कम्यूनिटी गाइडलाइन ब्रेक नहीं कर रहा था बट वो वीडियो में उनको कम्यूनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक मिल गया और वीडियो रिमूव हो गया यूट्यूब से Now remember community guidelines strike खाली YouTube देता है जब कोई वीडियो YouTube का community guidelines break करता है तो Triggered इंसान गेस किये कि वो एक clip डाले थे MMA fight scene का उसके वज़े से शायद हो सकता है कि वो video remove किया गया हो But then MMA is a sport, YouTube में आपको thousands and thousands of video मिल जाएंगे MMA के So yes, इस चीज के लिए उनको खराब लगा और फिर वो अपने first video में बात किये कि उनको previous community guidelines strike मिले थे वो भी kind of unfair थे अब खुद सुन सकते हो उनोंने क्या कहा तो मेरे चैनल पर आ गई एक guideline strike वो मेरी पहली guideline strike थी मेरे चैनल पर एक मैंने video बनाई थी कमलेश solution जो meme famous वा था उसमे video बनाई थी उसमे तो अभी भी YouTube पर चले जाओ और search कर लो तुमें लाखों में video मिल जाएंगी कमलेश solution में लेकिन मैंने जो video डाली वो remove कर दी कई YouTube से because वो guideline थी violation थी क्योंकि उसमें एक चोटा बच्चा जो है drugs वो गयारा की बात कर रहा है जो की again YouTube की guidelines के against लेकिन किसी और ने अगर वो video बनाई होगी वो YouTube पर है video लेकिन वो मैंने बनाई थी इसले remove होगी यूट्यूब को मुझसे पता नहीं क्यों इतना जादा प्यार था मेरी वीडियो स्पेसिफिकली बट देन YouTube उनका वीडियो को restore कर दिया और वो थैंक किये थे YouTube इंडिया को बट गेस वाट नेक्स्ट क्या हुआ उनका वही वाला exact वीडियो फिर से community guideline strike के through take down कर दिया गया इस चीज़ को अपर react करते वे वो अपने Instagram में कुछ stories दा ले थे आप खुद देख सकते उन्होंने क्या कहा था यार I don't know honestly what the hell is going on अभी फिर से email आया YouTube का के वो वीडियो फिर से डिलीट कर दिया because it violated guidelines like what the hell is even going on अभी एक तरफ I post thank you YouTube बले stories and all and फिर से हटा दी वो वीडियो what is even going on यार I don't understand honestly अभी मेरको बिल्कूल निसमधा रहे क्या और एक बार जब strike हट हट चुकी है मलब पहले अपने लगा फिर हटा दी अब फिर लगा दी क्या हो रही है अरे भाई एक बात बताओ मेरको इस वीडियो को तुमने एक बार रिव्यू करके रिइंस्टेट कर दिया अब फिर सेम रीजन की विज़द से हटा रहे हो अरे यार जब तुम्हें खुद को ही नहीं पता के कौन सा content violate करता है guideline या नहीं करता है अब तो मेरको सची मैसे लगने लग गया है कुछ लोगों कोई कमेंट्स मा पढ़ रहा था कुछ लोग बोल रहे थे भाई हो सकता है YouTube में ना कोई तुमारा बहुत ही special प्यार करने वाला बैठा हो अभी मैं शोर हो गया हूँ कि सही में कोई ना कोई YouTube में मेरे special बहुत प्यार करने वाला बैठा है जिसको मेर से जाद ही प्यार है कुछ मतलब छोड़ तो यार चैन से जीले ने तो अच्छा गासा मूवी एंजॉय करके हो मैं जोकर घर आके वापस देखतो फिर email आ रख़े है कि वीडियो फिर हटा दी कही है और वीडियो हटने से जादा स्ट्राइक मार देते हो कुछ भी यार फिर उसके बाद वो एक और वीडियो अपलोड के चैनल में हिपोक्रिसी ओफ यूट्यूब एक्सपोस्टे स्ट्राइक माई चैनल वन्स अगें एंड इसमें वो यूट्यूब के हिपोक्रिसी के बारे में बात करते हैं आप खुद सुन सकते हैं उन्होंने क्या कहा तो स्नाप एक ऐसी एप है जो यूट्यूब गाइडलाइन्स को वाइलेट करती है क्यों क्योंकि स्नाप आपको अब मैं बोलूँगा तो फिर से पर तुम लोगो तो अब तक तो पता चली चुका है ये क्या करता है वीडियो जाप करने में हल्प करता है जो की यूट्यूब गाइडलाइन्स के खिलाफ है नहीं करना चाहिए एंड नेक्स दे जब वीडियो को अपलोड के हुए एक दिन हो गया था मेरे को एक एमेल आता है कि मेरी वीडियो जो है वो रिमूफ कर दी गई है बिकॉज उसमें मैंने इस आप का प्रमोशन करा जो की यूट्यूब गाइडलाइन्स के खिलाफ है एक शेट यार गलत हो गया मिरसाथ मुझे पता ही नहीं था कि याप इतनी बुरी है जिसने मेरे को वो एड दिलवाई थी उस बंदे से भी मैंने बात करनी बंद कर दी लेकिन फिर मैं क्या देखता हूँ जो मेरे से बड़ा यूट्यूबर है सब्सक्राइबर्स में अल्मोस्ट दस मिलियन से भी उपर था उस वक मेरे क्याल से दस मिलियन हो गए थे उनके अमेद भडाना जी उनकी वीडियो में भी उन्होंने स्नापड़ की प्रमोशन कर रखी है उनकी वीडियो थी चैनल पे आज भी है नहीं अपनी वीडियो में स्नापड़ की प्रमोशन करी अंड इन भी वही चीज़ बोली जो मैंने बोली थी लेकिन इनकी वीडियो पर गाइड लाइन इसके बाद मेरे परस्नल फेवरेट हर्श बेनिवाल उन्होंने भी एक वीडियो डाली थी स्नापड़ की ये वीडियो भी तक इनके चानल पे, ये भी गाइडलाइन को वाइलेट नहीं करती है, क्योंकि he is a big YouTuber and I am a small YouTuber और उस वक्तो और वीडियो वाइलेट करती है गाइडलाइन्स को लेकिन इन दोनों की नहीं करती है, हर्ष बेनिवाल और अमिद बडाना दोनों का ही मैं fan हूँ and इनकी तो कोई गलती भी नहीं है, इनको तो पता भी नहीं होगा के वीडियो वाइलेट करती है, इसलिए रह मेरे साथ नहीं है, कल मैने जो कमेंट्स आयना वीडियो में, बहुत कमेंट्स पड़े, ऐसा बहुत सारे यूट्योवर्स के साथ है, बहुत सारे, like seriously, उनके पाँच, दस, पंदरा ग्री टेर जिनको उनसे प्यार है, बाकि सब क्रीटर इटोंट इवन बाटर फॉर दें मैं सच बता रहो तुम्हें, वाट दो इस सिच्वेशन क्या ट्रिगर इंसान के साथ सही हुआ या गलत हुआ, मेरे को कमेंट्स सेक्शन में जवर अपना उप यह था, प्रोबबली देश्ट नाइट आफ माई लाइफ, सिंगिंग नैशनल आंथम एड फिर्स एवर न्बाइ गेम्स हापनि इन मुंबाई इंडिया, And उसके नीचे किसी ने यह reply किया था and मैं देख के सुचा this is very very true, Congratulations to BB for this huge achievement, तो चलिए हम नेक्स चोरी के बारे हैं बात करते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं Krishna versus Emiway के बारे में, तो आपको पता होगा recently Emiway and Selena Sharma मिलके एक song upload किये थे, So recently Selena Sharma अपने Instagram में एक post upload की थी जिसका caption था, Shall I make a diss track? And उसके नीचे Krishna यह comment किये, Hit me up if you need a ghost writer, I murdered a rapper last month, you might know him, Indirectly Emiway के बारे में mention करते हुए, तो चलिए हम कुछ achievements के बारे में बात करते हैं, तो first of all Root Sniper ने complete कर चुके 100 के subscribers, then AJ Gaming ने भी complete कर चुके 100 के subscribers, then Kapil Sharma ने complete कर चुके 2 million subscribers, and finally Sikh Warrior को मिल चुके उनका silver play button, so many-many congratulations to all of them, तो चलिए हम कुछ international stories के बारे में बात करते हैं, तो बात करने वाले Ninja versus Teefoo के बारे में, तो recently Teefoo यह tweet किये थे, Fortnite kinda sucks now TF happened, उनको reply करते हुए Ninja यह कहे, I actually have been enjoying the game recently after the Gotham City update, if you don't enjoy the game, stop playing and roasting it all the time, so basically Ninja Teefoo को यह कहे, कि अगर उनको अच्छा नहीं लग रहा है Fortnite, तो उनको खेलना बंद कर देना चाहिए इस गेम को, rather than always complaining about it and roasting it, तो Teefoo इस चीज के बारे में थोड़ा सा बात के थे अपने live stream में, तो आप अपुद सुन सकते हैं, तो नहीं क्या कहा, करने वाल है कीमस्टार वर्सिस H3H3 Productions के बारे में, so recently शायद H3 कीमस्टार के बारे में कुछ फ़नी चीज बोले थे, उनको रिस्पॉंड करते हुए वो ट्विटर में यह कहे, H3H3 is still an unfunny hack, I would be more concerned if you actually like my content, by the way he's angry because I said drama alert is ISS favorite news station, which is pretty funny, let's be honest, कीमस्टार उनको रिस्पॉंड कि I'm not angry, it's just not funny, you are not funny, the only time you make anyone laugh is when you smear shaving cream all over your face and dance like an idiot, then you get a chuckle here and there, और वन यू स्टील अदर कोमेडियन's bits, H3 लिखे looking forward to कीमस्टार manically trying to destroy my career for the next year, कीमस्टार उनको रिस्पॉंड कि No need, you've been doing that yourself for years, तो इन लोग के बीच में थोड़ा सा kind of फिर से ड्रामा स्टार्ट हो चुका है, जिन लोग को नहीं पता है, इन लोग के बीच में already पहले बहुत सारा ड्रामा हो चुका है, और फिर से दोनों ट्विटर में एक दूसरे को respond कर रहे हैं, तो I don't know आगे क्या होगा, तो चल दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, लेकिन वीडियो एंड करने से पहले एक request है, प्लीज जाके मेरे Instagram को follow कर देना, बहुत close हो, मैं 40,000 followers के, जल्दी से जल्दी जाके follow कर लो, एंड 40,000 followers पहुचा दो यार, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगो, तो like कर देना, आज का like इम रखते है, 28,500 likes, आई नो आप लो complete कर दोगे, तो फटाफट complete कर देना है, अगर आप मेरे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किये हो, तो भाई जल्दी से जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि भाई मैं ऐसे आप लोके लिए regular updates लाते रहे, तो हम पूरे YouTube community से हैं कि भाई क्या चल रहा है दर, अगर आपको मेरे को कोई news भेजना हो, तो भाई first link in the description, वहाँ से जाके अगर आपको बटेकली news मेरे को सबसे पहले भेजोगे, तो आपको credits भी मिल सकता है मेरे description में, सो याइसे support करते रहे ना मेरे चैनल को, until the next video, बाबाई!